Erikson's stages of psycho social development. इसमें आप देखेंगे कि एक लफ्ज़ साइको है और एक लफ्ज़ सोशल है, तो ये साइकोलॉजिकल और सोशल दोनों तरह की डेवलपमेंट को एक्सप्लेन करता है ये मॉडल। एरिक एरिक्सन जो है वो एक ईगो साइकोलॉजिस्ट था, और ईगो से मुराद ये होती है कि आपकी जो शख्सियत बन रही है, मैं कौन हूँ, मैं उस मैं के क्या मराहिल से वो गुजरती है और वो बनती कैसे है। उसने प्रपोज किया था कि जो पर्सनैलिटी है ना वो एक ख़ास ऑर्डर में जो पहले से डिटर्मिन है, तय हुआ है, उसी के मुताबिक जो है वो ग्रो करती है। आठ स्टेजेस उसने साइकोसोशल डेवलपमेंट की बताई जो कि पैदाइश से लेके और यानी इन्फेंसी से लेके और एडल्टहुड तक, बड़े होने तक चलती हैं। अब ये जो स्टेजेस हैं अगर इन्हें हम देखें तो ज़ीरो यानी जब वो पैदा हुआ है से डेढ़ साल तक पहली स्टेज है, जिसे कहा जाता है ट्रस्ट वर्सेस मिसट्रस्ट। उस वक्त बच्चा जो है उसको ये होप होती है कि मेरे इर्द गिर्द जो लोग हैं वो सब मुझे संभालेंगे, और अगर ऐसा नहीं होता तो वो मिसट्रस्ट करने लगता है। अब डेढ़ से तीन साल की जो स्टेज है वो ऑटोनमी वर्सेस शेम है। ऑटोनमी है फ्रीडम और शेम है यानी वो खुद से शर्मिंदा होता है। इसमें उसकी एक will power है, वो कुछ करना चाहता है, चीज़ों को खींचता है, चलता है, तजर्बा करता है। उसमें अगर उसकी ये आज़ादी केयर के साथ हैंडल की जाए तो वो अपने ज़ात से शर्मिंदा नहीं होता, यानी वो इस बात के ऊपर पछताता नहीं है कि ओहो मैंने ये किया और इसके ऊपर मुझे कोई गलत नतीजा निकला। इनिशिएटिव वर्सेस गिल्ट, जब वो किसी चीज़ में इनिशिएटिव लेता है तो उसका एक पर्पज़ होता है, मैंने ये चीज़ उठानी है, ये मैंने खोल के देखनी है, ये मुझे अच्छा लग रहा है, ये मैंने खाना है। ये स्टेज तीन से पाँच साल की उम्र तक होती है और इनिशिएटिव को एक पॉजिटिव चीज़ है और गिल्ट पैदा करना कि ये क्यों किया, वो जो है वो बच्चे को गिल्ट में मुब्तला करता है। इसलिए रिकमेंडेशन ये है कि इनिशिएटिव को पॉजिटिवली लिया जाए और बड़े आराम से उसके ऊपर उसे इनकरेज किया जाए, और जहाँ पे रोकना है वहाँ पे इस तरह ना रोका जाए कि वो अपनी बात पे शर्मिंदा हो कि मैंने ये क्यों किया, क्योंकि वो हमेशा के लिए रुक जाएगा। ये जो स्टेज है तीन से पाँच साल की, इसके अंदर कहीं भी चीज़ स्टक हो जाती है, वो वहीं रह जाता है हमेशा के लिए बच्चा। फिर कॉम्पिटेंसी की स्टेज आती है पाँच से लेके और बारह साल की उम्र तक। अब इस उम्र में वो स्किल डेवलप कर रहा है, अपने को कॉम्पिटेंट, माहिर, काबिल महसूस कर रहा है। इंडस्ट्री से मुराद यह है कि वो मेहनत कैसे करता है, और इन्फीरियॉरिटी ये है कि मुझे ये चीज़ इतनी अच्छी आती है कि नहीं आती है, ये ढक्कन खोलना है, ये जूते पहनने हैं, ये एबीसी लिखनी है, ये उर्दू का पहाड़ा याद करना है, ये।
अरबी का कायदा याद करना है, वो नई नई चीज़ें सीख रहा होता है और मेहनत कर रहा होता है। अगर वो उसमें कम महसूस करे तो उसके अंदर एहसास कमतरी होता है, तो इस उम्र में वो चीज़ जो है वो साइको सोशली सामने आती है। इसीलिए बड़े होके कभी भी आप एहसास कमतरी को दूर करने में मुश्किल से कामयाब होते हैं, क्योंकि जब वो इस उम्र में था तो आपने उसको एहसास दिलाया कि तुम ठीक से नहीं कर रहे या तुम किसी काबिल नहीं हो। बारह से अट्ठारह की उम्र बड़ी sexual development, transition from a child to an adult, वो स्टेज है। लड़का लड़का बन रहा होता है, लड़की लड़की बन रही होती है, जिस्मानी तब्दीलियाँ आ रही होती हैं, ज़हनी तब्दीलियाँ आ रही होती हैं। इसमें वो अपनी आइडेंटिटी को देखते हैं और कुछ उनको कन्फ्यूजन भी होती है कि मैं बड़ा हो गया हूँ कि छोटा हूँ, लड़की का रोल क्या है, लड़के का रोल क्या है, बड़ों के मुकाबले में मैं क्या हूँ। तो ये जो उसकी शनाख्त बननी है, आइडेंटिटी बननी है और मजबूत होनी है, वो इस स्टेज पे होती है। फिर अट्ठारह से चालीस की जो उम्र है उसमें इंटीमेसी या आइसोलेशन, यानी आप करीब होते हैं लोगों से या उनसे अलग थलग हो जाते हैं। फिर चालीस से लेके पैंसठ साल की जो उम्र है इसमें आपकी सलाहियतें, जिस्मानी ताकतें, आपके बहुत से आसाब और आपके जिस्मानी जो आज़ा हैं ये कमज़ोर भी हो रहे होते हैं। तो इसमें आप स्टैग्नेशन में भी जा सकते हैं, यानी आप रुक भी सकते हैं, आप एक तरह की स्टक सी सिचुएशन में हो सकते हैं कि आप कहीं भी नहीं जा रहे, आप थक गए हैं। जबकि जनरेटिविटी होती है कि इसमें नए तजर्बे, आप अपने ज़हन को ताज़ा रखते हैं, आप चीज़ों को सीखने का, सोचने का, ख़ुद को बेहतर करने का, खुदा से ताल्लुक़ बनाने का अमल जो है उसे जनरेट करते रहते हैं और बेहतर से बेहतर पे लेके जाते हैं। तो दोनों दोनों चीज़ें हो सकती हैं। आपको ऐसे लोग भी इस उम्र के नज़र आएंगे जो स्टैग्नेशन में है और ऐसे भी नज़र आएंगे जिनके अंदर ये जनरेटिविटी का प्रोसेस जो है वो चल रहा है। पैंसठ से ऊपर ईगो इंटेग्रिटी, यानी आप अपनी ज़ात में मुतमईन हैं, अपने किरदार से, अपनी अना से, अपनी मैं से, अपनी जो कुछ आप शनाख्त बन चुके हैं, या आप मायूस कि मैं ये क्या हूँ और मैं कुछ और होना था और कुछ हो नहीं सकता पैंसठ की उम्र में। अल्लाह के नज़दीक तो हो सकता है, लेकिन दुनियावी शख्सियत के हवाले से हम अक्सर ये समझते हैं कि बस अब तो जो बनना था बन गए हैं। हर स्टेज एक साइको सोशल क्राइसिस, बच्चा दुनिया को भी देख रहा है, हैरत से भी देख रहा है, एक क्राइसिस है। इस तस्वीर में आपको दो उम्र के लोग नज़र आ रहे हैं, एक साठ साल और एक पाँच साल। हर स्टेज पे एक अपना क्राइसिस होता है। जो पॉजिटिव या नेगेटिव आउटकम है पर्सनैलिटी में आपके, वो इस क्राइसिस को हैंडल करने से आता है। बड़ी भी उम्र के और क्राइसिस हैं और छोटी उम्र के और क्राइसिस हैं। इस बच्चे का इस वक्त ये सेंस डेवलप हो गई है कि मैं ऐनक लगा के कैसा लग रहा हूँ, तो वो पोज कर रहा है, ठीक है। उसका क्राइसिस हो सकता है यही हो कि मैं अच्छा लग रहा हूँ कि नहीं, या मुझे जो चीज़ चाहिए वो मिलेगी कि नहीं। तो।
ये जो पॉजिटिव और नेगेटिव पर्सनैलिटी है, ये उस क्राइसिस को हैंडल करने से जब आप एडल्टहुड में जाते हैं, जैसे आपको ये तीन लोग नज़र आ रहे हैं, तो सुकून और अपने से, अपनी ज़ात से इत्मीनान, अपने गोल्स पे एक कॉन्फिडेंस, और ये कि आगे बेहतर से बेहतर मेरी शख्सियत के लिए जगह मौजूद है, इम्कान मौजूद है। ये हैं वो स्टेजेस जो साइकोलॉजिकल डेवलपमेंट के बारे में हमें बताई गई हैं।